हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास Vivo Z1 Pro phone है और अपने फ़ोन की किसी भी ऐप का जो नोटिफिकेशन होता है उसे ऑफ़ करना चाहते हैं किसी कारणवश, तो कैसे ऑफ़ कर सकते हैं, आज वहीं इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। फ्रेंड्स, हम दो तरीका बताएंगे ऑफ़ करने का। बाद में मान लीजिए कुछ कारणवश आप ऑफ़ करना चाहते हैं किसी ऐप का नोटिफिकेशन, तो कैसे ऑफ़ कर सकते हैं वही सीखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को ध्यान से देखिए, मैं आपको पूरी डिटेल के साथ बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, मैं दो स्टेप बताने वाला हूँ, दोनों तरीका से आप अपने ऐप, किसी भी ऐप का नोटिफिकेशन जो है उसे ऑफ़ कर सकते हो। सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में आने के बाद से फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करना है, स्क्रॉल करना है ऊपर की तरफ और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको एक ऑप्शन दिखेगा एप्लीकेशंस एंड परमिशन। फ्रेंड्स, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे आप क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्लिक करना है ऐप मैनेजर पे। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, यानी आपके फ़ोन में जितने भी ऐप, ऐप होंगे सारे ऐप यहाँ पे शो हो जाएंगे। आपको स्क्रॉल करना है और जिस भी ऐप को आप चाहते हैं, जिस भी ऐप का नोटिफिकेशन को ऑफ करना चाहते हैं, आपको उसे सर्च कर लेना है। देखिए मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ और मान लीजिए हम इंस्टाग्राम की नोटिफिकेशन को ऑफ करना चाहते हैं, तो यहाँ पे इंस्टाग्राम पे हम क्लिक करेंगे। देखिए इंस्टाग्राम पे क्लिक किया आ गया। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको दिख गया एक ऑप्शन अलाउ नोटिफिकेशंस। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं नोटिफिकेशंस जो है उसका इंस्टाग्राम पे जो भी नोटिफिकेशन आ रहा है, यानी जो भी कुछ भेज रहे हैं वो आपको मतलब दिखे, तो फ्रेंड्स इसे रहने दे इनेबल। अगर आप चाहते हैं किसी कारणवश ऑफ करना चाहते हैं तो इसे यहाँ से डिसेबल कर दें। करने के बाद से फ्रेंड्स आपको अब कुछ करना नहीं है, आपको बैक आ जाना है, आपकी नोटिफिकेशन ऑफ हो गई है। तो फ्रेंड्स ये पहला स्टेप है ऑफ कर। मैं इसे यहाँ से ऑन कर लेता हूँ और आपको दूसरा स्टेप बताता हूँ कि दूसरा स्टेप क्या है ऑफ करने का। तो फ्रेंड्स इसे यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद से फ्रेंड्स आपको देख लीजिए यहाँ पे मान लीजिए इंस्टाग्राम का ही नोटिफिकेशन ऑफ करना है, तो आपको क्या करना है, अपनी उंगली को इंस्टाग्राम ऐप पे कुछ देर प्रेस करके रखना है। जैसे यहाँ पे उंगली प्रेस करके रखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन दिख जाएगा और यहाँ पे थर्ड नंबर पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐप इन्फो। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे डायरेक्टली आपको उस ऑप्शन पे भेज दिया जाएगा। यहाँ पे इंस्टाग्राम के ऐप इन्फो के बारे में यहाँ पे शो हो जाएगी। फ्रेंड्स यहाँ पे नोटिफिकेशन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से डिसेबल कर देना है। इसको करने के बाद से फ्रेंड्स आपकी जो भी नोटिफिकेशंस आ रही होगी आपकी इंस्टाग्राम ऐप पे वो आना बंद हो जाएगी, यानी आपके फ़ोन में कोई भी नोटिफिकेशन इंस्टाग्राम पे अगर आ रहा है तो नहीं आएगा। तो इस तरह आप अपने फ़ोन की किसी भी ऐप का नोटिफिकेशन को आप उसे ऑफ़ करना चाहते हैं तो ऑफ़ कर सकते हैं अगर आपके पास Vivo Z1 Pro phone है तो। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं कुछ ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।